जय हिंद दोस्तों, आप सबका स्वागत है और एक नए वीडियो पे। और इस वीडियो पे हम लोग बात करने वाले pm vishwakarma yojana के महत्वपूर्ण सर्टिफिकेट वो आपको कैसे मिल सकते हैं। यहाँ पे pm vishwakarma yojana का आपका सारा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे सर्टिफिकेट जो कि है आपके आईडी में ऐड कर दिया जाता है। तो कैसे आपको आईडी से खोज के निकालना है कि आपका कौन कौन सा सर्टिफिकेट, कुछ आपको इस तरीके से सर्टिफिकेट देखने को मिलेगा। यहाँ पे चार से पाँच तरह का यहाँ पे सर्टिफिकेट दिया जाता है, वो सर्टिफिकेट आप कैसे निकाल सकते हैं उसके बारे में इस वीडियो में आप पूरी जानकारी देंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक न्यू टैब लेके यहाँ पे कोई भी ब्राउजर को ओपन करना पड़ेगा और फिर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना पड़ेगा pm vishwakarma yojana. सिंपली आपको कुछ इसी तरीके से pm vishwakarma yojana आप टाइप करेंगे और जैसे यहाँ पे आप pm vishwakarma yojana टाइप करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको pm vishwakarma yojana का एक वेबसाइट आपको मिल जाएगा। सिंपली इसी में क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद कुछ आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा। अगर आपका इस तरह का इंटरफेस नहीं आता है तो कुछ आपको इस तरीके से देखने के लिए मिल जाएगा। आप सिंपली देख पा रहे होंगे, यहाँ पे देख सकते हैं ऐसा एरर आपको दिख सकता है या फिर कुछ आपको इसी तरीके से दिख सकता है। तो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, आपके जो भी राइट साइड के कॉर्नर पे यहाँ पे देख सकते हैं थ्री डॉट है, सिंपली आपको इसी में क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, उसके बाद कुछ आपको देख सकते हैं डेस्कटॉप मोड का एक ऑप्शन दिखने के लिए मिलेगा। सिंपली आपको इसी में क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका जो भी है यहाँ पे पेज लोड ले लेगा और पेज लोड लेने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको पूरा क्लियर देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद आपको कुछ इस तरह स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री लाइन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपली आपको इसी में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। आपको बस स्क्रॉल करते रहना है, तभी आपको यहाँ पे इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि एक लॉगिन का ऑप्शन है। सिंपली आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। आप यहाँ पे सिंपली देख पा रहे होंगे applicant and beneficiary login. Simply आप जैसे यहाँ पे क्लिक कर देंगे उसके बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आपका जो भी मोबाइल नंबर है उसको यहाँ पे डालना है और मोबाइल नंबर डालने के बाद जो भी आपका यहाँ पे कैप्चर दिया हुआ है उसको यहाँ पे फिलअप करना है और फिलअप होने के बाद यहाँ पे आपका जो भी लॉगिन कर लेना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि मैंने सारा अपना डिटेल्स डाल दिया। उसके बाद कैप्चर को यहाँ पे फिलअप कर लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे लॉगिन का जो भी ऑप्शन है उसमें मैं क्लिक कर दूंगा। सिंपली क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं सर्विस नॉट अवेलेबल बता रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको रिफ्रेश करना है। रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पे देख पा रहे होंगे फिर से आपको डेस्कटॉप मोड में क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख पा रहे हो कुछ आपको इस तरीके से एरर दिख रहा होगा। आपको यहाँ पे ओटीपी को फिलअप करना है। सिंपली आपको ओटीपी को जो भी ओटीपी आएगा आपके पास उसको यहाँ पे फिलअप करना है। कभी-कभी आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। आपको एक वन बाई वन यहाँ पे सिक्स लेटर जो कि आपका नंबर है उसको आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सिंपली कंटिन्यू के ऑप्शन में जैसे क्लिक कर देंगे वैसे ही आपका जो भी है यहाँ पे आपका उसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आपको सही से नहीं आता है तो सिंपली आप मोबाइल को सीधा कर ले, फिर से लैंडस्केप में कर ले, तो यहाँ पे आपका सारा का सारा डिटेल्स वो सही से दिखना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद कुछ नहीं करना है, आपको नीचे स्क्रॉल करना है और इसके बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसे नीचे करेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको देखने के लिए मिल जाएगी। उसके बाद जैसे देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो कि सर्टिफिकेट जनरेट हो गया है, यहाँ पे आपको सारा ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं आधार केवाईसी भी कंप्लीट है, pm vishwakarma yojana का रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट है और यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन अप्रूव करके यहाँ पे सर्टिफिकेट को भी यहाँ पे जनरेट कर दिया गया है। उसके बाद जैसे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको सारी सर्टिफिकेट जो कि आपको देखने के लिए मिल जाएगी। और सबसे पहला सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं pm vishwakarma yojana का यहाँ पे सर्टिफिकेट है और यहाँ पे जो कि आईडी कार्ड है और उसके बाद जो कि उद्यमी रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट है। उसके बाद जैसे नीचे आएंगे यहाँ पे आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप यहाँ पे देख पाएंगे। यहाँ पे हमारा तीन सर्टिफिकेट हमें मिल चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं जो कि इंपॉर्टेंट यही सब है कि यहाँ पे आप इस सर्टिफिकेट को यहाँ पे सिंपली क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसका प्रिंट आउट निकाल के भी रख सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पे डाउनलोड करके प्रिंट आउट करके निकाल सकते हैं, वरना यहाँ पे आप अपना जो कि सर्टिफिकेट है वो पोस्ट ऑफिस के थ्रू भी यहाँ पे आपके सेंड कर दिया जाता है। अगर आप चाहें तो यहाँ से सर्टिफिकेट डाउनलोड करके रख सकते हैं और ये सबसे इंपॉर्टेंट वाली सर्टिफिकेट है जहाँ से आपको लोन दिया जाता है। सिंपली इतने ही आपको जानकारी देनी थी। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने या फिर जानकारी मिली है तो सिंपली वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर इसी तरह का वीडियो देखना पसंद है सिंपली चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि आने वाली कोई भी अपडेट या फिर वीडियो के बारे में आपको सबसे पहले पता चल सके। तो फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।